नमस्ते दोस्तों, मैं रितु जैन फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक और नई रेसिपी लेके। फ्रेंड्स, आम का मौसम हो और आम की कोई स्पेशल डिश मिल जाए तो मज़ा ही दोगुना हो जाता है। तो आज हम इसी बात को ध्यान में रखते हुए लेकर आए हैं Summer स्पेशल आम की Kheer. ये रेसिपी बनाना जितना आसान है, ये खाने में भी उतनी ही स्वादिष्ट लगती है। इसे आप किसी भी खास मौके पर बनाकर घर वालों का मुंह मीठा करा सकते हैं। तो चलिए आज की स्पेशल आम की Kheer बनाना स्टार्ट करते हैं। यदि अभी तक आपने swad ka tadka को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर बेल बटन दबा दीजिए। दोस्तों, जैसा कि आप समझ ही गए होंगे कि हमारा आज का मेन इंग्रेडिएंट आम है। यहाँ पे मैं दशहरी आम ले रही हूँ, आप इसके जगह कोई भी आम यूज़ कर सकते हैं। बस इस बात का ध्यान रखें कि आम में रेशे ना हो और वो Mitha हो। यहाँ पर मैंने दो आम का पल्प निकाल के उसे ग्राइंड कर लिया है ताकि उसका टेक्सचर स्मूथ हो जाए, और गार्निशिंग के लिए कुछ आमों के छोटे-छोटे पीसेस कट करके रखे हैं। और हमें लगेगा दूध जो एक लीटर है और ये फुल फैट क्रीम मिल्क है। हाफ कप Rice जिसे मैंने आधे घंटे पहले पानी में भिगो के रखा था। शुगर, कस्टर्ड पाउडर, काजू, बादाम, केसर और इलायची पाउडर। Mango Kheer बनाने के लिए मैंने सिम फ्लेम पे एक पैन में दूध गर्म करने के लिए रख दिया है। अब हम दूध में एक बॉयल आने देंगे। जैसे ही दूध में बॉयल आने लगे हम इसमें डाल देंगे भिगोए हुए चावल और सिम फ्लेम पर हम चावलों को तब तक पकाएंगे जब तक ये फूल के नरम ना हो जाए। और ध्यान रखें हमें इसे बीच-बीच में चलाते रहना है ताकि दूध तले में लगे ना। जब तक दूध गर्म हो रहा है हम साइड में कस्टर्ड पाउडर का घोल तैयार करेंगे। एक बाउल में हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच कस्टर्ड पाउडर। यहाँ पे मैंने वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर लिया है, आप चाहे तो इसके जगह कॉर्नफ्लोर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा ठंडा दूध और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि कस्टर्ड पाउडर डायरेक्टली गर्म दूध में ना डालें, नहीं तो उसमें गठाने आ जाएंगे और वो अच्छे से मिक्स भी नहीं होगा। चावल भी दूध में बॉयल होके नरम हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर।
शुगर मेल्ट होते ही पानी छोड़ेगी और Kheer को पतला करेगी, इसलिए हमें इसे एक दो मिनट और बॉईल करना होगा। दूध को कुछ देर और बॉईल करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके कस्टर्ड डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। कस्टर्ड पाउडर Kheer को गाढ़ा तो करेगा ही, साथ ही साथ बहुत ही डिलीशियस और डिफरेंट फ्लेवर देगा। अब हम इसे दो से तीन मिनट और बॉईल करेंगे। Kheer जब अच्छे से पक जाए तब हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर और केसर और इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम गैस बंद कर देंगे और Kheer को एकदम ठंडा कर लेंगे। Kheer जब रूम टेम्परेचर पे आ जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे Mango पल्प और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर इसमें डाल देंगे बारीक कट की हुई बादाम और काजू और इन्हें भी अच्छे से मिला लेंगे। Mango की डिलीशियस और बेहद यमी Kheer बनके रेडी हो चुकी है। तो चलिए फटाफट अब हम इसे सर्व करते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये Mouthwatering and very delicious आम की Kheer की रेसिपी? मुझे कमेंट ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि swad ka tadka का आनंद सभी उठा सके। तो जल्द मिलते हैं स्वाद के एक और नए तड़के के साथ। तब तक keep watching and supporting your favourite channel Swad ka Tadka. Bye bye and thank you.